अस्सलामुअलैकुम। The Surat district Muslim education society Surat द्वारा संचालित Anglo Urdu High School Gujarati माध्यम Surat. तो बच्चों, आज हम कक्षा दस में विषय हिंदी में आज हम पढ़ेंगे निबंध के बारे में। तो सबसे पहले बता दूं कि कक्षा नौ में आपने निबंध लेखन के बारे में पढ़ा होगा। प्रश्न पत्र में, हिंदी के प्रश्न पत्र में निबंध लेखन के रूप में एक प्रश्न दिया जाता है जो सात अंक का होता है। कक्षा दस में प्रथम, द्वितीय और बोर्ड की परीक्षा में भी निबंध लेखन का प्रश्न किया जाता है जो सात अंक का होता है। निबंध लेखन का प्रश्न हिंदी विषय में बोर्ड की वार्षिक परीक्षा के प्रश्न पत्र में विभाग डी में एक प्रश्न निबंध लेखन के बारे में जो किया जाता है वह सात अंक का होता है। और यह प्रश्न इस प्रकार दिया जाता है कि प्रश्न में बताया जाता है कि निम्नलिखित तीन विषयों में से किसी एक विषय पर दिए गए मुद्दों के आधार पर 150 शब्दों में निबंध लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर यह जानना आवश्यक है कि निबंध लेखन किस प्रकार लिखा जाए। तो पहले पहले आपको बता दूं कि निबंध लेखन का जो प्रश्न है वह छात्रों की मौलिकता और लेखन कौशल्य को प्रस्तुत करता है। अर्थात निबंध लेखन के प्रश्न में विद्यार्थियों को अपनी मौलिकता और लेखन कौशल्य बताना होता है। तो इसीलिए निबंध लिखते समय कुछ आवश्यक बातों का ध्यान रखना होता है और ज़्यादातर ध्यान इस बात का रखना है कि निम्नलिखित प्रश्न में से कौन सा विषय, कौन से विषय में मैं अच्छी तरह से लिख सकता हूँ, जो मुझे अच्छी तरह से समझ में आता है। तो बच्चों ध्यान दो कि बोर्ड की एग्ज़ाम में विभाग डी में सात अंक का जो प्रश्न होगा निबंध का, वो आपको अपनी मौलिकता के आधार पर और लेखन कौशल्यता के आधार पर स्वच्छ और सुंदर तरीके से लिखना है और उसके सात अंक है।
बच्चों, निबंध लिखने से पहले हमें उसके बारे में थोड़ा जान लेना चाहिए कि निबंध लेखन करते समय कौन सी कौन सी बातों का ध्यान रखना है हमें, वह जानना आवश्यक है। तो आइए जानते हैं निबंध लेखन करते समय किन किन बातों का हमें ध्यान रखना होता है। देखें तो सबसे पहले निबंध का चुनाव, मतलब कि प्रश्न पत्र में दिए गए विषयों में से हमें वह निबंध का चुनाव करना है जिस पर हम अच्छी तरह लिख सकते हैं, जिसे हम अच्छी तरह समझ सकते हैं। अर्थात बोर्ड के प्रश्न पत्र में हिंदी में विभाग डी के अंदर निबंध का जो प्रश्न होगा उसमें तीन अलग-अलग विषय दिए गए होंगे। उन तीन विषयों में से किसी एक विषय पर आपको निबंध लेखन करना है। तो सबसे पहले बात यह कि उन तीन विषयों में से ऐसे विषय का चुनाव कीजिए जिस पर आप अच्छी तरह लिख सकते हो, जो आपको अच्छी तरह समझ में आए। दूसरी बात, अब निबंध का चुनाव करने के बाद उसकी रूपरेखा को देखिए। तो सबसे पहले प्रश्न पत्र में जो हमने निबंध चुना है उसके सारे मुद्दों को अच्छे से भली भांति पढ़ ले, अर्थात निबंध के सभी संकेतों को, मुद्दों को भली भांति समझने की कोशिश करें। निबंध चुन लिया, अब उसके मुद्दे जो हमें भली भांति समझने हैं और उसके बाद निबंध के रूपरेखा के आधार पर, अर्थात निबंध को एक निश्चित रूपरेखा के ढांचे में के रूप में हमें लिखना है, जैसे कि प्रारंभ भाग, मध्य भाग और अंत भाग। इस प्रकार अलग-अलग भाग में हमें निबंध लेखन करना है। तो बच्चों, यहाँ बताया गया कि तीन अलग-अलग भागों में हम निबंध लेखन तो करेंगे, लेकिन उन भागों में हम क्या लिखेंगे, उन मुद्दों के आधार पर हम क्या लिखेंगे। तो सबसे पहले बताया प्रारंभ। तो प्रारंभ में, निबंध के प्रारंभ में हमें जिस विषय का चयन किया है उसके प्रति, उसके प्रति उस विषय से संबंधित उसका प्रारंभ इतना आकर्षित होना चाहिए जो आपके लेखन कौशल्य की छाप परीक्षक के सामने प्रस्तुत करे। अर्थात निबंध का प्रारंभ आकर्षक और विषय से संबंधित होना चाहिए जो आपके लेखन कौशल्य की छाप परीक्षक के सामने रखता है।
दूसरा भाग बताया मध्य भाग। अब ध्यान दीजिए, शुरुआत जितनी अच्छी होगी आगे का लेखन भी इतना ही अच्छा होगा। मध्य भाग में हमें क्या करना है कि निबंध के मध्य भाग में जिस विषय का हमने चुनाव किया है, जो जो मुद्दे दिए गए हैं, उस विषय की संपूर्ण माहिती, संपूर्ण चर्चा, उन मुद्दों की पूर्ण चर्चा मध्य भाग में होनी चाहिए। अर्थात शुरू से लेकर अंत तक की सारी चर्चा निबंध की मध्य भाग में आनी चाहिए। फिर आगे बताया अंत भाग। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, हमने शुरुआत में प्रारंभ में आकर्षक रूप से लेखन किया, फिर मध्य भाग में दिए गए विषय की पूर्ण चर्चा की। अब आगे अंतिम भाग में क्या करना है, तो निबंध का अंतिम भाग प्रभावशाली और छोटा होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? प्रभावशाली और छोटा। इसमें संपूर्ण निबंध का तात्पर्य या निष्कर्ष जो है वह व्यक्त किया जाना चाहिए। अर्थात पूरे निबंध में हमने जो निष्कर्ष निकाला, जो तात्पर्य हमें मिला, वह अंतिम भाग में प्रभावशाली रूप से दो तीन वाक्यों में हमें लिखना है। निबंध का तात्पर्य अंत में दो तीन वाक्यों में आकर्षक रूप से लिखना है। तो बच्चों, यहाँ पर हमने देखा लेखन के रूप में कि निबंध का प्रारंभ आकर्षक और विषय से संबंधित होना चाहिए, जो परीक्षक के सामने आपकी अच्छी छाप प्रस्तुत करता है। निबंध के मध्य भाग में दिए गए मुद्दों के संपूर्ण चर्चा होनी चाहिए। फिर अंत में अंतिम भाग में जो प्रभावशाली और छोटा होना चाहिए और इसमें संपूर्ण निबंध का तात्पर्य या निष्कर्ष किया जाना चाहिए। तो बच्चों, ये था निबंध लिखने में ध्यान रखने योग्य बाबतें। अब आगे देखें कुछ विशेष बातें जो निबंध लिखते समय व्याकरणिक रूप से या अन्य प्रक्रियाओं के रूप से हमें ध्यान रखनी होती है। जैसे एक, निबंध की भाषा व्याकरण और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध होनी चाहिए। तो बच्चों, हम देखते हैं कि लेखन कौशल्य में कुछ बच्चे जल्दी जल्दी में इस तरह लिखते हैं कि वर्तनी में दोष आता है, व्याकरण में दोष आता है, बराबर जोड़नी है, ये सारी चीज़ों में गलती कर देते हैं। तो यह नहीं होना चाहिए। निबंध की भाषा व्याकरण और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध होनी चाहिए। आगे बताते हैं ब, निबंध के वाक्य सरल और स्पष्ट होने चाहिए। क्या बताते हैं? निबंध के जो वाक्य हम लिखते हैं वह एकदम सरल और स्पष्ट होने चाहिए। ज़्यादा वाक्य मिलाकर एक वाक्य नहीं करना चाहिए हमें। निबंध में सरल और परिचित शब्दों का प्रयोग करना चाहिए और उन वाक्यों में क्या करना चाहिए हमें कि जो सरल शब्द है और जो परिचित है, जिन शब्दों से हम परिचित है, वैसे शब्दों का प्रयोग हमें करना चाहिए। और हाँ, आवश्यक हो वहाँ वहाँ उचित विराम चिन्हों का भी प्रयोग करना चाहिए। अब जब हम पैराग्राफ लिखते हैं तो पैराग्राफ लिखते समय उचित विराम चिन्हों का, जैसे पूर्ण विराम, अल्प विराम, कोमा इत्यादि कई सारे चिन्ह जो हम नहीं लिखते, जिसके कारण क्या होता है, हमारा लेख एक सीधा साधा सीधा साधा और बिन उपयोगी बन जाता है, मतलब देखने से अच्छा न लगे। इसलिए कहा गया कि लिखते समय जहाँ आवश्यकता हो वहाँ पर उचित विराम चिन्हों का प्रयोग करें। आगे का ध्यान दीजिए, निबंध में किसी भी बात या विचार को बार बार प्रयुक्त नहीं करना चाहिए। क्या बताते हैं, हम जब निबंध लिखते हैं तो हमारी गलती क्या होती है कि हम कोई एक वाक्य को बार बार लिखा करते हैं, मतलब किसी भी बात या विचार की पुनरावृत्ति हमें नहीं करनी चाहिए। वह वाक्य जहाँ उसकी आवश्यकता है तभी उसे लिखना है, बाकी बार बार उस वाक्य का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। संकेतों या विचार के अनुसार निबंध में चार या पांच परिच्छेद में होने चाहिए। फिर क्या बताया, हम लेखन करते हैं तो सीधा साधा लिख कर लंबा लिख देते हैं निबंध, ऐसा नहीं करना है। जब हम निबंध लिखे तो व्यवस्थित रूप से चार या पांच पैराग्राफ, परिच्छेद अर्थात पैराग्राफ करके हमें लिखना है। आगे बताया, निबंध की लिखावट स्वच्छ और सुंदर होनी चाहिए। जब हम निबंध लिखे, हमें पता है कि वह सात अंक का है, हमारी मौलिकता हमें उसमें व्यक्त करनी है, तो उसकी लिखावट कैसी होनी चाहिए, एकदम स्वच्छ और सुंदर। स्वच्छ इसलिए कि ज़्यादा उसमें गलती ना हो, और सुंदर इसलिए कि अक्सर जितने सुंदर होगे उतना ही अच्छा होगा। निबंध लिखने के बाद उसे एक बार ध्यान से देख लेना चाहिए। निबंध पूर्ण होने पर उस निबंध को हमें ध्यान से एक बार देख लेना चाहिए, ध्यान से पढ़ लेना चाहिए। और ध्यान से पढ़ने पर अगर हमें उसमें कोई गलती नज़र आती है तो उसे सुधार कर लिख लेना चाहिए। तो देखिए, यहाँ पर कुछ विशेष बातों में हमने क्या जाना कि निबंध की भाषा व्याकरण और वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध होनी चाहिए, निबंध स्पष्ट और सरल वाक्य में होने चाहिए, और कैसे निबंध में सरल और परिचित शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, और जहाँ आवश्यकता हो वहाँ विराम चिन्हों का प्रयोग करना चाहिए। किसी भी बात को बार बार दोहराना नहीं चाहिए, और निबंध जो है चार या पांच परिच्छेद में लिखना चाहिए। निबंध की लिखावट स्वच्छ और सुंदर होनी चाहिए। निबंध लिख लेने के बाद उसे एक बार पढ़ लेना चाहिए ध्यान से, और पढ़ने के बाद अगर उसमें कोई गलती लगे तो उसे सुधार कर लिख लेना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पर हमने निबंध के बारे में देखा कि कौन सी कौन सी बातें निबंध लिखने से पहले हमें ध्यान रखनी होती है। आइए हम आगे देखते हैं एक दृष्टांत के रूप में, निबंध लेखन में एक उदाहरण के रूप में एक निबंध वर्षा ऋतु।
निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर निबंध लिखिए। यहाँ पर कुछ मुद्दे दिए गए हैं, वसंत ऋतु और वर्षा ऋतु, वर्षा ऋतु के पहले की स्थिति और वर्षा का आगमन, आनंदमय वातावरण, लोगों पर वर्षा का प्रभाव, वर्षा होने वा, वर्षा से होने वाले लाभ और हानि, वर्षा का महत्व और वर्षा ही जीवन। अब देखिए, ये एक दृष्टांत दिया गया है। ये दृष्टांत आपको मैं इस वीडियो में निबंध के रूप में दे रहा हूँ, ध्यान दीजिए। तो निबंध की शुरुआत कैसे करनी है कि सबसे पहले दो अलग अलग ऋतुओं के साथ तुलना। यहाँ पर पहले पैराग्राफ में बताया गया कि कवियों ने ऋतुराज वसंत का बहुत गुणगान किया है, लेकिन हमारे जीवन में विशेष महत्व वर्षा ऋतु का ही है, क्योंकि हमारे देश में वर्षा ऋतु ही पानी का मुख्य स्रोत है। वसंत ऋतु के साथ वर्षा ऋतु का साम्य बताया गया, तुलना बताई गई और क्या बताया गया, लेकिन वर्षा ऋतु ही महत्वपूर्ण है क्योंकि हमारे देश में पानी का मुख्य स्रोत क्या है, वर्षा ऋतु। दूसरे पैराग्राफ में वर्षा से आगे की, वर्षा ऋतु से पहले की स्थिति बताई है। ग्रीष्म ऋतु की प्रचंड गर्मी से नदी नाले और तालाब सूख जाते हैं, पशु पक्षी मनुष्य सभी असह्य गर्मी से व्याकुल हो उठते हैं। ऐसे में वर्षा ऋतु वरदान बनकर आती है। बादलों की गड़गड़ाहट और बिजली की कड़कड़ाहट से वातावरण सजीव हो उठता है। बरसात की पहली फुहार से भीगी हुई धरती की महक चारों ओर फैल जाती है। क्या बताया इसमें, इस पैराग्राफ में कि वर्षा से पहले की स्थिति के पशु पक्षी मनुष्य सभी असह्य गर्मी से व्याकुल हो उठते हैं और ऐसे में वर्षा ऋतु एक वरदान बनकर आती है। और बरसात की पहली फुहार से, जब वर्षा की पहली बूंदें धरती पर गिरती है और मिट्टी से जो खुशबू आती है वह चारों ओर फैल जाती है। आगे देखिए नेक्स्ट पैराग्राफ। बरसात में वातावरण सुहावना हो जाता है। वनों और बगीचों में नाचते हुए मोर बरसात का स्वागत करते हैं। पपीहे की पीपी वर्षा ऋतु के वातावरण को और भी आनंदमय बना देती है। चारों ओर मेढकों की टर-टर और झिंगुरों की झनकार सुनाई देती है। वर्षा का अमृत जल पीकर पेड़ हरे हो जाते हैं और उन पर रंग बिरंगी फूल खिल उठते हैं। देखते ही देखते हर तरफ हरियाली छा जाती है। आकाश में सतरंगी इंद्रधनुष की शोभा देखने को मिलती है। क्या बताया इस पैराग्राफ में कि कुदरती वातावरण यहाँ पर बताया गया, कुदरती वातावरण इसमें बताया गया। बाग बगीचे, पपीहा, मोर, मेढक, सारी पेड़ पौधे, फूलों का खिलना, ये सारी चीज़ें बताई गई। और अंत में क्या बताया कि आकाश में सतरंगी, सात रंगों वाला इंद्रधनुष भी देखने को मिलता है। आगे देखिए नेक्स्ट पैराग्राफ में, बरसात का आगमन जनजीवन में नई उमंगें भर देता है। छोटे छोटे बच्चे बरसात के गीत गाते हुए बाहर निकल पड़ते हैं।
वर्षा के शीतल जल में उछलते कूदते और जी भरकर स्नान करते हैं छोटे बच्चे। कुछ बच्चे वर्षा के बहते जल में कागज़ की नावें तैराते हैं। गाँव में युवतियाँ आनंद के गीत गाती है। किसानों की खुशी का तो ठिकाना ही नहीं रहता। चारों ओर खुशियों का माहौल हो जाता है। वर्षा का कारण, वर्षा के कारण जहाँ जहाँ पानी की कटौती है, वहाँ पानी मिलना शुरू हो जाता है। छोटे बच्चों से लेकर बड़े बूढ़ों तक सभी लोग वर्षा का आनंद लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या बताया इस पैराग्राफ में कि वर्षा के आगमन से, वर्षा वर्षा के कारण मनुष्य जीवन पर क्या प्रभाव होता है वह बताया। छोटे छोटे बच्चे खेलने लगते हैं वर्षा में। आइए आगे इसके कुछ चित्र आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना कि कुछ बच्चे वर्षा में खेलते हुए नजर आ रहे हैं, छाता लिए हुए, बगैर छाते के। फिर दूसरे चित्र में भी देखो इंद्रधनुष दिखाई देता है, सतरंगी इंद्रधनुष दिखाई देता है। और तीसरे चित्र में देखिए कि कुछ बच्चे कागज की नाव बनाकर बहते हुए पानी में डाल रहे हैं। तो बच्चों यहाँ पर हमने इन चित्रों द्वारा हमें अपने बचपन की यादें आ गई, याद आ गई। आगे देखिए अंतिम पैराग्राफ। तो भारत एक कृषि प्रधान देश है। अब यहाँ देखिए कि भौगोलिक स्थान को ध्यान में रखते हुए वर्षा से क्या लाभ होते हैं और क्या हानि होती है उसके बारे में यहाँ बताया। तो भारत कृषि प्रधान देश है, यहाँ खेती ही लोगों का मुख्य व्यवसाय है और खेती का मुख्य आधार बरसात है। संतुलित वर्षा खेती के लिए, खेती के लिए बहुत उपयोगी है, होती है। क्या बताया कि संतुलित जितनी मात्रा में चाहिए उतनी ही वर्षा खेती के लिए उपयोगी होती है, लेकिन इससे अच्छी फसल पैदा होती है। इसलिए वर्षा ऋतु हमारे देश की अन्नपूर्णा है। अर्थात जितनी वर्षा हमें चाहिए खेती के लिए उतनी ज़रूरी है, जिससे अच्छी फसल पैदा होती है और इसीलिए वर्षा ऋतु को हमारे देश की अन्नपूर्णा कहा गया है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अतिवृष्टि के कारण नदियों में बाढ़ आ जाती है। ऐसे समय जान माल का बहुत नुकसान होता है। वर्षा ऋतु में अनेक प्रकार के विषैले जंतुओं की उत्पत्ति होती है। वर्षा में ठहर ठहर पानी गिरने से अनेक विषैले जंतुओं की उत्पत्ति होती है, मतलब विषैले जंतु पैदा होते हैं जिनसे अनेक बीमारियां फैलती है, जिनके कारण अनेक बीमारियां भी फैलती है। किंतु इससे वर्षा का, वर्षा ऋतु का महत्व कम नहीं होता। क्या बताया यहाँ पर कि लाभ भी है और हानि भी है, लेकिन इससे क्या है कि वर्षा ऋतु का जो महत्व है वह कम नहीं होता। जल तो हमारा जीवन है और हम, और यह हमें बरसात से ही मिलता है। अर्थात क्या बताया कि पानी ही हमारा जीवन है और यह पानी हमें वर्षा से प्राप्त होता है। इस प्रकार वर्षा ऋतु जीवन देने वाली ऋतु है, यह हमारे जीवन का मुख्य आधार है। तो बच्चों यहाँ पर हमने निबंध लिखते समय ध्यान में रखने योग्य बातें और दृष्टांत के तौर पर वर्षा ऋतु निबंध के बारे में हमने जाना। ध्यान देना कि प्रश्न पत्र में विभाग डी में सात अंक का जो निबंध का प्रश्न किया जाता है, वह हमारी मौलिकता और लेखन कौशल्य को बताता है और वह हमें इस तरह लिखना है कि परीक्षक को सात में से सात मार्क्स देने की इच्छा हो। तो ध्यान देना बच्चों, यहाँ पर निबंध के बारे में संपूर्ण माहिती आपसे, आपको दी गई और वर्कशीट में तीन अलग अलग निबंध के मुद्दे दिए जाएंगे, जिसे आप लोगों को निबंध की नोट में अथवा तो हिंदी की नोटबुक में निबंध के तौर पर लिखने हैं। वर्षा ऋतु और इसके अलावा वर्कशीट में तीन अलग निबंध के मुद्दे दिए जाएंगे, वह आपको गृह कार्य में, होमवर्क में लिखने हैं। अल्लाह हाफिज़।